करके सभी टेलीकॉम कंपनियों को अपनी ओकाद दिखा दी यानि की जियों के ओफर के बाद सभी कंपनी ने अपने अपने प्राइस और रिचार्ज में कट आती की जिसकी वज़े से सभी टेलीकॉम कंपनिया अपने घ्राइकों से यानि की हम से जरूरत से ज़्यादा मुनाफ़ा कमा रही थी तो उस मामले में तो मुकेश अमबानी जी ने सबकी बोलती बंद कर दी सिलसला यही नहीं थमा जियो 4G सर्विस के बाद अब हम सभी जानते हैं कि रिलाइंज जियो ने अपना एक फीचर फॉन लाँच कर दिया है जो की कॉस्ट आफ फ्री है हाँ माना आपको इसके लिए पंदरा सो रुपे देने होंगे लेकिन वह ऐसे सिक्योरिटी डिपोजिट है जो आपको तीन साल की अबदी के बाद रिफंड कर दिया जाएगा अगर आप फोन वापस करना चाहते हैं तो और ये सब देखते हुए बाकी फोन कंपनी चुक तो बैठने वाली है नहीं तो आज ख़बर आ रहे हैं इंटेक्स की तरफ से ख़बर की माने इंटेक्स ने मंगलबार को भारत में अपना पहला 4G Enable Voilty Feature Phone तरवो प्लस 4G भारत में लॉंच कर दिया है इंटेक्स ने इस फोन का एलान मुकेशंबानी दौारक जियो का Feature Phone के एलान किये जाने के बात किया यह फोन कंपनी की नवरतन सीरीज के तहट आया है और साथ ही इस सीरीज में 8 दूसरे फोन मॉडल भी है जिनकी कीमत 700 रुपे से लेकर 1500 रुपे के बीच में रखे गई है चलिए मैं शॉर्ट में बता देता हूँ फोन का स्पैसिफिकेशन किस तरह से होगा 2.4 इंच की इसकी डिस्पले दी गई है जो की QVGA होगी यह काई OS सॉफ्टेर वर्जन पर काम करेगा इसमें डूल कोर प्रोसेसर के साथ में 512 MB की रेम दी गई है और साथी 4G भी इंटर्नल स्पेस दिया गया है जिसे आप चाहें तो 32 GB तत एक्स्टेंड कर सकते हैं इस 4G फोन में कैमरा होने वाला है 2 Megapixel का और वहीं फ्रन्ट पेसिंग कैमरा होगा इसका BGA साथी 2000 mH की बैटरी दी गई है जो की यह प्लस पोइंट है छोटी स्क्रीन है पर्फोर्मंस बैटरी के मामले में अच्छा ही होगा तो दोस्तों कुछ इस तरह से इंटरेक्स ने ऐलान किया है अपने इस फोन के बारे में और हाँ एक और सवाल क्या इसमें जियो की सिम चलेगी या नहीं तो फ्रेंड्स यह वोल्टी सपोर्टिट फोन है इसमें जियो की सिम भी काम करेगी तो दोस्तों बस आज के लिए इतना ही मैं उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा आया है तो लाइक करें शेयर करें और अगर यह चनल आप पहली वार देख रहे हैं तो हमारी चनल को सबस्क्राइब करने ना भूलें मैं हर तरह के टेक रेलेटरी जानकारी आपके लिए लाता रहता हूँ तो मिलते हैं अगले अपडेट में तब तक के लिए बाबाए